एक के बाद एक पिछले कई महिनों से कई सालों से यह होता जा रहा है क्या यह इशारा है कि हमारा देश सिर्फ और सिर्फ वन नेशन वन पार्टी की तरफ आगे बढ़ रहा है क्योंकि बहुत सारे ऐसे राजनितिक पंडित हैं जो यह कहते हैं कि एक समय आएगा जब अपोजिशन बचे गए ही नहीं यानि कि वन नेशन वन पार्टी यह मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मीडिया से अपोजिशन की आवास को पुरी तरह से दबा देना दुरुवराठी ने भी इस तरह के मुद्दों को उठाया है उनी पर मैं हलका सा प्रकास डाल रही हूँ विदायकों के खरीद फरोक्त होर्स टेडिंग जिसका जिक्र वो कर रहे हैं स्टेट गवर्मेंट से पावर छीन लेना नईने कानूनों को बना कर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का वेपनाइजेशन करना यानि कि जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उनको खत्यार के तौर पर इस्तमाल करना अपोजिशन पर EDCBI का प्रेशर बना कर अपोजिशन के नेताओं को जेल भेज देना जैसा की हुआ भी है हाला कि इसमें कितनी सचाई है अभी कहना जल्दबाजी होगी क्योंकि अभी सुप्रीम कोट बैठा है